एक डेवलपिंग नेशंस जैसे हम हैं, इसमें जुकाम खांसी नज़ला, diarrhoea vomiting and skin infections, ये तीन कॉमन चीज़ें हैं जिसके लिए कि बच्चे माँ बाप जो हैं बच्चों को डॉक्टर्स के पास लेके आते हैं। तो अगर कोई बच्चा जिसे कि बुखार के साथ में ज़ुकाम खांसी, नाक बह रहा है और उसको खांसी हो रही है और बच्चा थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो रहा है, सांस की तकलीफ़ उसको नहीं है, दूध ले पा रहा है, तो मतलब ये नज़ला है। इसके लिए उसी दिन डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी नहीं है। जो एक ऑर्डिनरी ज़ुकाम खांसी बुखार नज़ला है उसमें 90 परसेंट बच्चों को एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है।
नमस्कार, Sehatnama में आज बात बच्चों में होने वाले कॉमन प्रॉब्लम खांसी, नज़ला, जुकाम और कब ये ख़तरनाक हो जाती है, निमोनिया हो जाती है, इस पर बात Dr Mahesh HiraNandani ji, senior paediatrician हमारे साथ एक बार फिर हैं। बहुत बहुत स्वागत सर। सो बच्चों में बहुत कॉमन है खांसी जुकाम होना। अब कितना कितने पेशेंट आपके पास ब- आ, मतलब कब डॉक्टर के पास आने की ज़रूरत है, मेरा सवाल ये है।
तो ये मैं दर्शकों को बता दूँ कि खांसी ज़ुकाम नज़ला मेरे दर्शकों को पता है कि ये कॉमनेस्ट चीज़ है जिसके लिए वो डॉक्टर्स के पास आते हैं। अगर दिन में आ, मैं परसेंटेज के मुताबिक बात करूँ तो ऑलमोस्ट 50 से 60 परसेंट बच्चे इसी प्रॉब्लम को लेके आते हैं। और एक डेवलपिंग नेशंस जैसे हम हैं, इसमें ज़ुकाम खांसी नज़ला, diarrhoea vomiting and skin infections, ये तीन कॉमन चीज़ें हैं जिसके लिए कि बच्चे माँ बाप जो हैं बच्चों को डॉक्टर्स के पास लेके आते हैं। तो ये है magnitude of problem is this.
So common तो है, लेकिन क्या हर बार डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ होती है?
So as we say common cold, common cold मतलब रूटीन जुकाम खांसी नज़ला। तो अगर कोई बच्चा जिसे कि बुखार के साथ में ज़ुकाम खांसी, नाक बह रहा है और उसको खांसी हो रही है और बच्चा थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो रहा है, सांस की तकलीफ़ उसको नहीं है, दूध ले पा रहा है, तो मतलब ये नज़ला है। इसके लिए उसी दिन डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी नहीं है। कुछ होम रेमेडीज़ हैं जो हम कर सकते हैं जिनसे कि बच्चों को आराम आ सकता है और शायद डॉक्टर को दिखाने की नौबत ही ना आए। सो उसमें कॉमन ये है कि बुखार है तो आप बुखार के लिए दवा क्रोसिन पैरासीटामोल दे दीजिए। नाक बंद है तो उसके लिए कहा जाता है कि गर्म पानी की भाप दे दी जाए चार पाँच फुट की दूरी से, या सलाइन वाटर के ड्रॉप्स नाक में डाल दिए जाएं। जो बड़े बच्चे हैं जो कि कहते हैं कि मुझे गले में दर्द हो रहा है, निगलने में दिक्कत आ रही है, तो अगर उनको आप नमक पानी के या गर्म पानी के गरारे करा सकें तो आप करवाएं। प्लस खाना पीना, वार्म लिक्विड्स देने हैं, सिंपल सॉफ्ट खाना देना है। इसके साथ ही आप एक कॉमन कोल्ड को ट्रीट करें या ना करें, तीन से पाँच दिन उसने लगाने ही लगाने।
तो मेरी तो राय यही होती है कि आप इन सारे सिम्टम्स को अपने घर पर होम रेमेडीज़ के साथ ही ट्रीट करिए। अगर बहत्तर घंटे में आपको बच्चा ठीक नहीं लग रहा तो आप डॉक्टर के पास ले आइए।
हम्म, क्योंकि अगर बच्चा बहुत छोटा है, एक साल का, छः महीने का, डेढ़ दो साल का, तब पेरेंट्स डर जाते हैं, फिर वो ज़्यादा जल्दी मेरे ख्याल से भागते हैं।
तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या किसी भी गवर्नमेंट और डब्ल्यू एच ओ के भी ये रिकमेंडेशन है कि less than one year old infancy, less than one year old में अगर ये सिम्टम होते हैं और अगर लग रहा है कि बच्चे को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, उसकी पसलियाँ चल रही हैं, तो ऐसे में डॉक्टर को जल्दी दिखाया जाए। तो मैं यही कहूँगा माँ बाप को कि जिनके बच्चे एक साल से छोटे हैं और जहाँ बच्चे को दूध लेने में दिक्कत आ रही है, सांस की आवाज़ भारी हो गई है, नॉइजी ब्रीदिंग है, पसलियाँ चल रही है, बच्चा दूध नहीं ले पा रहा है, उस वक्त आप डॉक्टर को जल्दी दिखाने की कोशिश करें। ये लक्षण हो सकते हैं निमोनिया के।
हाँ, अब मैं इसी पर आ रही थी, एक नज़ला खांसी जुकाम सिंपल है या ये निमोनिया है, डिफरेंस क्या घर पर पता कर सकते हैं?
तो एक ऑर्डिनरी खांसी जुकाम नज़ला हम अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं, अपर रेस्पिरेटरी पैसेज, जिसमें कि नाक, गला, oral cavity and upper airway involve होता है और इसके सिम्टम्स यही होते हैं जो हमने बार बार डिस्कस किए हैं। लोअर रेस्पिरेटरी पैसेज होता है lower part of the tubes, the air passage and the lungs. अगर ये इन्फेक्शन अपर पैसेज से लोअर पैसेज की तरफ जाए उसको हम निमोनिया बोलते हैं। निमोनिया डेंजरस होता है क्योंकि उसमें लंग का इन्वॉल्वमेंट होता है। लंग्स बॉडी के वो ऑर्गन है जिसमें कि गैस एक्सचेंज होता है। अगर लंग्स के अंदर किसी भी किस्म का फ्लूइड कलेक्शन हो, इन्फेक्शन हो, पस हो, सीक्रेशन हो और लंग्स में पानी भरने लगे तो वो गैस एक्सचेंज नहीं हो पाती, पसलियाँ चलने लगती हैं और ऐसे में बच्चा सीरियस हो सकता है। यही डिफरेंस है इन दो में। इसीलिए कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी health care body upper respiratory passage को लोअर रेस्पिरेटरी पैसेज से अलग रखना चाहते हैं और उनके सिम्टम्स यही हैं। हर किस्म के हेल्थ वर्कर को यही समझाया जाता है कि आप डिफ्रेंशिएट करिए कि अपर पैसेज है या लोअर पैसेज।
आराम से आसानी से कर सकते हैं इन ये जो सिम्टम्स आपने बताए उन्हें देखकर।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
सो, अगर निमोनिया के सिम्टम्स लगे तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए क्योंकि ये रिस्की हो सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उस वक्त जब आप निमोनिया का फिर ट्रीटमेंट कैसे करते हैं?
निमोनिया अगर तो एक साल से कम बच्चा है तो ऐसे में यही प्रेफर किया जाता है कि किसी तरह बच्चे को एक हेल्थ फैसिलिटी में ले जाया जाए, वहाँ पर बच्चे का एक्सरे हो, बच्चे का ऑक्सीजन स्टेटस जाना जाए और डिपेंडिंग अपॉन कि बच्चा दूध ले पा रहा है या नहीं, बच्चे को ग्लूकोज पे रखा जाए, उसको एंटीबायोटिक्स दिए जाएं। पर ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि निमोनिया के हर बच्चे को अस्पताल में रखने की ज़रूरत है। कई बच्चे होते हैं जो कि हम ओरल दवाइयों से, ओरल एंटीबायोटिक्स से भी ठीक कर सकते हैं।
एंटीबायोटिक अब क्या हर बार ज़रूरत पड़ती है बच्चे को देने की अगर जुकाम खांसी नज़ला हो?
तो यही मैं बात दर्शकों को बता दूं कि जो एक ऑर्डिनरी ज़ुकाम खांसी बुखार नज़ला है उसमें 90 परसेंट बच्चों को एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है। किस बच्चे को देना है किसको नहीं देना ये तीन दिन में डिसाइड हो जाएगा। इसीलिए हम हर माँ बाप को कहते हैं कि आप दो से तीन दिन तक जो है ये जारी रखें जो ऑर्डिनरी इलाज है। अगर तीसरे दिन तक बच्चे में इम्प्रूवमेंट नहीं नज़र आ रहा है तो एक बार डॉक्टर को दिखा दें, उसमें डिसाइड हो जाएगा कि एंटीबायोटिक की ज़रूरत है या नहीं। तो ये तो हो गया upper respiratory passage. Lower respiratory, जब पसली चलने लगे, इस बच्चे को एक्सरे की भी ज़रूरत है, इस बच्चे को एंटीबायोटिक की भी ज़रूरत है। So upper respiratory passage 90 percent no antibiotic, lower respiratory passage 90 percent babies will need antibiotic. ये फ़र्क है। तो
जुकाम खांसी हो और और कुछ क्या होम रेमेडीज़ की, जैसे कई बार कहते हैं कि वो अदरक और शहद दे दिया जाए या ऐसी चीज़ें दी जा सकती है?
तो ये हार्मलेस चीज़ें हैं, शहद, अदरक, गर्म पानी, गर्म लिक्विड्स, गर्म हलवा, गर्म सूप्स, ये सब होम रेमेडीज़ हैं, ये हार्मलेस हैं, इनको देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
मुलेठी का पानी या
मुलेठी के बारे में मैं नहीं कमेंट करूंगा, पर यस मैं एक चीज़ ज़रूर दर्शकों को बताना चाहूँगा कि बहुत सारी कॉफ की दवाइयाँ अवेलेबल हैं हर्बल के नाम पर, as well as even the allopathic system of medicine.
ओके।
तो मैं यही चाहूँगा कि इन दवाइयों को बड़ा केयरफुली इस्तेमाल करा जाए, दो से तीन दिन अंडर सुपरविजन देना है, क्योंकि इन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं।
मैं उसी पर आ रही थी कि एंटीबायोटिक्स के साइड इफ़ेक्ट्स कितना कितने घातक हो, हो सकता है बार बार बच्चे को एंटीबायोटिक देना।
तो तो अगर किसी बच्चे को ज़रूरत है एंटीबायोटिक की, प्रूव हो चुका, तो वो उसके लिए लाइफ सेविंग है। और अगर किसी बच्चे को एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है तो भी उसको हर बार दिया जा रहा है, तब हम उसका सिस्टम ख़राब कर रहे हैं। अब ये कौन डिफ्रेंशिएट करेगा ज़रूरत है या नहीं है? इसीलिए हम पेरेंट्स को कहते हैं अपने लेवल पर आपने जो भी रूटीन दवाइयाँ देनी है, ज़ुकाम खांसी की, बुखार की दे दीजिए, स्टीम दे दीजिए, बट एंटीबायोटिक अपने आप ना दें या केमिस्ट से पूछ के ना दें, उसके लिए एटलीस्ट अपने डॉक्टर को दिखाइए। सो एंटीबायोटिक जहाँ ज़रूरत है लाइफ सेविंग है, जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ वो साइड इफ़ेक्ट्स करेगा एंड अल्टीमेटली उसका नुकसान ही होगा बच्चे को।
जाने से पहले कुछ टिप्स ज़रूर दे दीजिए जिन क्योंकि सभी बच्चों को खांसी जुकाम होता ही है।
सो uh, सारे पेरेंट्स के लिए मेरी ये एडवाइस है कि अगर घर में किसी भी एडल्ट को खांसी ज़ुकाम हो तो अगर कोई बच्चा एक साल से कम है तो आप मास्क पहन के उसकी केयर करिए। नंबर टू, विजिटर्स को कम रखिए।
नंबर थ्री, ऐसे बच्चे को समय समय बुखार नाप के बुखार की दवा दे दीजिए और होम रेमेडीज़ के फॉर्म में भाप गर्म पानी की, नाक में saline water drops, plenty of liquids and most important नहलाना इन बच्चों को ज़रूरी है, क्योंकि माँ बाप सबसे पहली चीज़ जो बंद करते हैं वो नहलाना बंद कर देते हैं। नहलाने से बच्चे का कोई नुकसान नहीं होगा।
निमोनिया में भी?
निमोनिया में भी नहलाने से कोई नुकसान नहीं होगा। आईसीयू में जो पेशेंट्स होते हैं सारी दुनिया में, उनको हर रोज़ स्पॉन्ज दिया जाता है, तो अगर ऐसी बात हो तो उनको स्पॉन्ज ना दिया जाए।
सलाइन वाटर घर पर बनाया जा सकता है और कैसे?
Saline water I would recommend, क्योंकि बॉडी के अंदर डालना है तो it is better कि हमें बना बनाया saline water, because that is normal saline point nine one percent जो आता है, बहुत ही सस्ता होता है और अगर आप एक बार भी बोतल ले लेंगे तो उसको महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।